दोस्तों, जैसे कि हमने हमारे कल के वीडियो में आपको बताया कि फेडरल रिजर्व के पिछले मीटिंग के मिनट्स कल रिलीज़ हुए और उससे गोल्ड एंड सिल्वर के लिए अच्छी न्यूज़ आई है। हमने हमारे वीडियो में आपको बताया कि ये मिनट से हमें पता चलता है कि आने वाले महीनों में फेडरल रिजर्व इंटरेस्ट रेट को अब बहुत तेज़ी से नहीं बढ़ाएगा। उसी तरह से हमें ये मिनट से पता चला कि दिसंबर की मीटिंग के अंदर पूरे पूरे चांसेस है कि 50 बेसिस पॉइंट से इंटरेस्ट रेट को बढ़ाया जाएगा, जो हमने हमारे अक्टूबर 2022 के वीडियो से ही आपको बताया था। उसी तरह से ये मिनट से हमें ये भी पता चला कि इंटरेस्ट रेट आने वाले महीनों में पाँच परसेंट तक ऊपर जा सकते हैं। और दोस्तों, ये भी बात हमने हमारे अक्टूबर 2022 के वीडियो में आपको बताई थी। उसी तरह से पिछले वीडियो के अंदर हमने आपको दिखाया था कि फेडरल रिजर्व की ये पिछली मीटिंग के मिनट्स आने से पहले दिसंबर के अंदर 50 बेसिस पॉइंट से इंटरेस्ट रेट बढ़ने के चांस 71.1 परसेंट थे, लेकिन ये मिनट्स आने के बाद ये चांसेस अब 75.8 परसेंट हो चुके हैं। दोस्तों, ये positive news gold and silver के लिए हमने पिछले वीडियो में डिस्कस की, लेकिन उसके बावजूद आज गोल्ड एंड सिल्वर के अंदर तेज़ी नहीं बनी है और हमारे कुछ दोस्त हमें मैसेज करके पूछ रहे हैं कि आपने बताने के बावजूद भी गोल्ड एंड सिल्वर के अंदर तेज़ी नहीं बनी है। दोस्तों, हम आपको बताना चाहेंगे कि आप हमारे वीडियोस को शायद ध्यान से नहीं देखते और सुनते, क्योंकि कल के वीडियो में हमने आपको क्लियरली बताया था कि फेडरल रिजर्व की पिछली मीटिंग के मिनट्स जो सामने आए हैं उससे कोई भी नई चीज़ सामने नहीं आई है और हमें अब आने वाले दिनों में लेवल्स के हिसाब से काम करना होगा। हमने आपको कल के वीडियो में क्लियरली बताया था कि डॉलर इंडेक्स के लिए 105.35 डॉलर ये महत्वपूर्ण सपोर्ट है, क्योंकि ये उसका पिछला लो है और यहीं पर डॉलर इंडेक्स का 200 दिनों का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज आता है। तो डॉलर इंडेक्स जब तक 105.35 डॉलर के नीचे क्लोजिंग देना शुरू नहीं करता, डॉलर इंडेक्स के अंदर नई गिरावट नहीं आएगी। अब आने वाले दिनों में 105.35 डॉलर ये महत्वपूर्ण सपोर्ट रहेगा और आने वाले दिनों में अगर डॉलर इंडेक्स 108 के लेवल को ऊपरी तरफ तोड़ता है तो डॉलर इंडेक्स के अंदर तेज़ी भी बन सकती है। तो दोस्तों, हम जो आपको वीडियोस के अंदर बताते हैं उसे ध्यान से सुना करें। हम आपको हमारे पिछले वीडियो से लगातार बताते आ रहे हैं कि डॉलर इंडेक्स के अंदर शायद अब थोड़ा कंसोलिडेशन हो सकता है और हमारे पिछले वीडियो में हमने आपको ये क्लियरली दिखाया भी है। हमने आपको वो वीडियो के अंदर क्लियरली बताया है कि 109.30 डॉलर से 110.20 डॉलर अब महत्वपूर्ण रेजिस्टेंस रहेगा, जहां पर रेजिस्टेंस लेके डॉलर इंडेक्स उसकी नई गिरावट शुरू कर सकता है।
गोल्ड के लिए हमने आपको क्लियरली हमारे वीडियो से बताया है 1725 डॉलर यह महत्वपूर्ण सपोर्ट है और गोल्ड जब तक इसके ऊपर है हमें लगता है तेज़ी और बढ़ सकती है। गोल्ड अगर आने वाले दिनों में एक हज़ार सात सौ छियासी डॉलर के लेवल को ऊपरी तरफ तोड़ता है तो गोल्ड के अंदर नई तेज़ी की शुरुआत होगी। सिल्वर के लिए हमने आपको क्लियरली बताया है 20.40 डॉलर यह महत्वपूर्ण सपोर्ट है और सिल्वर जब तक इसके ऊपर है ये गिरावट को हम करेक्शन ही मानेंगे और सिल्वर जैसे ही 22.25 डॉलर को ऊपरी तरफ तोड़ता है सिल्वर के अंदर नई तेज़ी की शुरुआत होगी। तो दोस्तों, हमारे ये वीडियो से हम आपको रिक्वेस्ट करना चाहेंगे, कृपया हमारे वीडियो को पूरा देखा करें और वीडियो के अंदर हम आपको क्या बताना चाहते हैं वो समझ के लिया करें ताकि आपको वीडियो के बाद कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट द्वारा ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों और पहचान वालों के साथ शेयर करना ना भूलें ताकि ये जानकारी आपके साथ उनको भी पता चल सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.